नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवाल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो नराइन साल पूरा हो गया है लेकिन आंदोलन अभी अधुरा है दरसल केंद सरकार की तरफ से पिछले साल लाए गए तीन नए कुशी कानूनों के विरोध में प्रदर्शन कर रहे किसानों के अंदोलन का आज एक साल पूरा हो गया है इस मौके पर काफी संख्या में किसान दिली बॉर्डर की ओर रुक कर रहे है दिली के गाजिपूर में भारी संख्या में किसानों का जमावरा लग गया है किसान संगचनों की ओर से एक साल पूरे होने के मौके पर एक जुट होने के ऐलान को देखते हुए अब दिली की सीमा पर फिर से बड़ी संख्या में बैरिकेटिंग लगा दी गई है साथी सुरक्षवलों की तनाती में और जादा चौकसी कर दी गई है बता दें कि केंदर सरकार के विवादे तीन कुशी कानून को वापस लिया जा चुका है उसके बावजूद अब भी किसानों का अंदोलन लगातार जारी है किसान संग्चनों ने एक साल पुरे होने के मौके पर दिली के सिमाओ पर एकजिट होने का अईलान पहले ही कर दिया था जिसको देखते हुए अब हर्याणा पंजवाब से भारी संख्या में किसान दिली बॉर्डर पर पहुँच रहे हैं वहीं सुबीच केंडर काबनेट ने तीनों कुशी कानूनों को वापसी पर सहमती दे दी है वहीं सहमती के बाद भी किसान नेता अपने आंदोलन पर अड़े हुए हैं पता दे कि भाक्यों की अध्यक्ष नरेश्टिकैप में किसानों के आंदोलन को लेकर बयान दिया नरेश्टिकैप में कहा कि आंदोलन कुछ घंटों में नहीं सिम्टेगा बलकि कई मुद्दों पर या अंदोलन चलता रहेगा दरसल प्रधार मंस्री नरेंदर मोदी ने बीते शुकरवार को देश को संबोधित करते हुए तीनों कुशी कानून वापस लेने की घोशना की थी जिसके बाद कैबिनेट की मुहर भी इस पर लगी लेकिन उसके बावजूद भी कई किसान संक्षन ऐसे हैं जो पीछे हटने के लिए तयार नहीं है यानि की आंदोलन को खत्म करने के लिए तयार नहीं है किसानों की बहुत सारी मांगे हैं चाहे वो MSP पर कानून बनना हो चाहे वो उनके उपर लगे मुकदमे वापस लेना हो बिजली की दरों में कटौती करना हो या फिर यहां पर जो किसान इस पूरे आंदोलन में शोहिद हुए हैं उनके परिवारों को मुआफ़ा देने की मांगो यह सारी मांगे हैं किसानों का साफ़तौ पर कहना है कि यह सारी मांगे पूरी हो जाए तो उसके बाद आंदोलन खत्म होगा लेकिन अगर सरकार इन मांगों को नहीं मांती तो आंदोलन खत्म नहीं होने वाला है। चाहे इस आंदोलन का एक साल हो, दो साल हो, तीन साल हो, निरंतर यांदोलन चलता रहेगा। तो किसानों ने दिल्ली बॉर्डर को पूरी तरह से ज़ौाम कर दिया है। दरसर पहले से ही किसान नेताओं ने अल्टिमेटम दे दिया था कि वो दिल्ली कूछ करेंगे एक साल होने पर और आज ऐसी तस्वीरे लगातार सामनी आ रही है जो है वो सिंगू बॉडर हो, टीक्री बॉडर हो, गाजिपूर बॉडर हो भारी संख्या में किसान यहां पहुंच रही है, कुछ ऐसे भी हैं जो ट्रैक्टर रैली निकाल रहे हैं तो कहीं जगाओं पर दिली पुलिस के तरफ से बारिकेटिंग कर दी गई है किसानों को रोकने के लिए देखिए अगर इस किसान आंदूलन की हम बात करें तो इस किसान आंदूलन ने बहुत कुछ देखा है बहुत कुछ अच्छा भी देखा है, बहुत कुछ बुरा भी देखा इसके लावा किसान आंदूलन पर बहुत सारे दाग भी लगे हैं चाहिए वो किसान आंदूलन मिर्शन्स हत्या करना हो रेप का मामला हो या फिर दंगे भड़काने जैसे चीज़े हो या फिर खालिस्तान जैसे निशान मिलना हो इसे तमाम चीज़े हैं जो इस किसान आंदोले ने देखी है तो ऐसे में कोई अब्द्रव ना हो कोई हिंसक घटना ना हो इस वजह से प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड पर काम कर रहा है सिर्फ दिल्ली पॉलीसी नहीं तमाम एजनसियां हैं जो लगाई गई है तो चलिए ग्राफिक्स के जरीया आपको बताती हैं कि आखिर ये पूरा मसला क्या है किसानों की मांगे क्या है कब सिम्टेगा किसानों का विरोध ऐसे तमाम सवाल है जो आम जनता पूछ रही है दिल्ली बॉर्डर पर अनदाता फिर से नजर आ रही है दिल्ली कूछ करने की पूरी तयारियां जो हैं तस्वीरों में दिखाई दे रही है इसके अलावा किसानों की एक जुटता का फिर से डंका बजने वाला है ऐसी तस्वीरे सामने आ रहे है किसान नेता बार-बार ये कह रहे है कि भले ये एक साल पुरा हो गया हो लेकिन किसान अंदुरन अभी योही चंद घंटों में खत्म होने वाला नहीं है कानून वापस हो गया है लेकिन सियास्त अब भी जारी है कब तूटे गी आंदुरन की हतकरी ये भी सवाल है कि आंदुरन खत्म कब होगा क्योंकि कृशी कानून तो वापस ले ली गए है क्याबनेट की मुहर लग गई है इसकी गोशना की है एक साल पुरे होने पर किसानों का दिल्ली कूच एक बार फिल से ऐसी तस्वीरे सामने आ रही है किसान आंदोलन अगर बाक की जाए तो एक साल पूरा हो गया है लेकिन किसान आंदोलन अभी खत नहीं हुआ है इस एक साल में खुशे कानूनों की वापसी हो गई है लेकिन किसानों की घर वापसी कब हो गई ये बड़ा सवाल है इस पर अभी भी प्रश्म चिन बना हुआ है कि आखिर घर वापसी कब खुद प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने कहा था कि जो मेरे भाई किसान है वो अब वापस अपने घर का रुक करें घर लोट जाए लेकिन उसके बावजूद भी कुछ किसान संक्ठन ऐसे हैं जो वापस लोटने के लिए तयार नहीं है राकेश्ट कैर साफतोर पर कह चु किशी कानून के साथ साथ थी लेकिन इस पर अभी तक कुछ भी बयान सरकार की तरफ से सामने नहीं आया है सरकार भरोसा दिला रही है किसानों को लेकिन किसान मानने के लिए तयार नहीं है या ये कहें किसान नेता मानने के लिए तयार नहीं है आज फिर से वही तस्वीरे देखने के लिए मिल रही है जो एक साल पहले हमें देखने के लिए मिल रही थी जब भारी संख्या में, हजारों की संख्या में किसान दिल्ली कूच कर रहे थे सिंगु बॉर्डर पहुच रहे थे, तीक्री बॉर्डर पहुच रहे थे, चिला बॉर्डर पहुच रहे थे, गाजी पर बॉर्डर पहुच रहे थे, आज भी ऐसी तस्वीरें दिखाई दे रही है और जाद़ जानकारी के लिए मेरे सयोगी जिटीनद्र गाजी पर बॉर्डर से लाइफ जुड़ गए है जिटीनद्र कैसी तस्विर है आज एक साल पुरा हो रहा है किसाण अंदोलन का कि बिल्कुल देखिए अगर किसान अंदोलन की बात की जाए तो किसान आंदोलन पर इस बार जो एक साल हुआ उसमें एक अरग ही उर्जा देखनों के मिली है मैं आपको दिखांगा कि यह गाजीपुर बोर्डर का वो हिस्सा है जो आम तोर पर हमेसा खाली रहता है लेकिन आ अगर बात कि जाए पश्ची मुत्तर परदेश तो पश्ची मुत्तर परदेश एक कम से कम 50-60,000 इहां पर पहुते हैं और अपने एक साल की जो वर्टगाट है उसको मना रहे हैं जिने दे कहा जा सकता है कि जैसी तस्वीरे हमने एक साल पहले देखी थी इस दिन ऐसी किसानों की या उससे ज्यादा जिए जिस तरह अगर पिछले साल की बात की जाए तो जब आंदोलन की शुरुवात की गाई थी तो स्वोट किसान कम थे लेकिन अगर आज की बात की जाए तो आज एक साल होने पर किसान काफी तादात में यहां पर पहुचे हैं तस्वीरे कि जिस तरह से जब आए थे जब उनको इतना अंदेशा नहीं ता कि इस आंदोलन को एक साल लग जाएगा लेकिन आज की जो तस्वीरें वह ज़्यादा किसान की तादात क्या यह तस्वीरें यह जो भीड है खुशी के मारे है या फिर बुस्ता बहुत जादा है जिबिल को देखे यह जो तस्वीर है मिली जूले तस्वीर है खुशी है कि तीनों किर्सी बिल वापिस लिये जा रहे हैं लेकिन दुख है कि जो MSP है उस पर कानून नहीं बनाया जा रहा है इसके लावब जो 700 किसान यहां पर सहीद हुए है जैसे कि किसानों को कहना है उन लेकिन कुछ संगटन ऐसे है जो घरवापसी की तैयारी में नहीं अगर गाजीपूर बॉर्डर की हम बात करें तो गाजीपूर बॉर्डर जो है सबसे जादा फोकस रहा है किसान आंदोलन में राकेश ट्रिक है जो है वो हीरो बन गहे किसान आंदोलन के क्या कहना है उनका जी बिल्कुल देकिए उनका साफतोर पर कहना है कि जो 29 तारी की तैयारिया है उसको लेकर कल एक साहिपूर किसान मोर्चा की मीटिंग होगी और उसी के हिसाब से आगे की रोप रेखा तैयार की जाएगी फिलार अगर गाजीपूर बोडर की बात की जाए तो दिल्ली पु इस भीड की वज़ों से इसके अलावा देखिए जुतेंदर अगर देखा जाए तो 29 नवंबर से संसत का श्रीत कालिन सत्र भी शुरू हो रहा है ऐसे में संसत का घिराव करने की बात किसान पहले ही कर चुके हैं ट्रैक्टर रेली रवाना करने की बात कर रहे हैं इसके अल पूरी तरह से विरोध देखनों को मिल रहा है हाला कि जो सिंदू गोटर की जो किसान है वो कुछ अपने जट्सों के साथ वापी जा रहे हैं लेकिन पर पर देखने रहे हैं आगर कानून नहीं बनाया जाता है तो वहां इसी तरह से अंदोलन करते रहेंगे जिसके चलते ब्रोध पर देखन कर रहे हैं और समाम किसान जो है इसी तरह से आपको यहां पर दिखाई दे जाएंगे आज के दिल्कुल जितेंद्र यहां पर आप बहुत देंसे मौजूद हैं क्या आपकी बात हो पाई है किसानों से क्या कहना है उनका कब तक क्यों ही डटे रहेंगे अगर सुरक्षा विवस्ता की हम बात करें तो कोई अपर यह घटना नहों है ऐसे में दिल्ली पुलिस पुरी तरह से चौक्सी बनाए हुए है जी बिल्कुल दिल्ली पुलिस के अगर बात किजाए दिल्ली पुलिस के साथ साथ यूपी पुलिस भी आंदोलन के बीच में मौजूद है और लगातार जो बड़े अधिकार यह वो यहां पर आ रहे हैं और मौईना कर रहे हैं इसके बाद अगर दिल्ली पुलिस की बात पुलिस में अपनी तरफ से पुरी तरफ से बैरिगेटिंग की हुए और तमाम से वल के साथ सा खुद भी मौजूद है कि किसी भी तरह की अपर यह घटना ना हो जाए जिस तरह से अभी आपने कहा कि सिंगू बॉर्डर पर कहीं ऐसे जथे हैं किसानों की जो वापसी कर रहे हैं क्या इस पर सीधी तोर पर सरकार वर्सिस राकेश ट्रिकेट होने वाला है क्योंकि पर्श्यमी उत्तर प्रदेश में अगर हम देख रहे हैं गाजीपूर बॉर्डर पर तो यहाँ पर हालात वैसे ही हैं जैसे एक साल पहले थे वहीं भीड दिखाई दे रही है जिब despair पिल्कुल देखिए अगर गाजीपूर बोडर की बात कि जाये तो जो जत्थे यहां से गए हैं वो गुण फिप तरीके से गए हैं और उसके अलावा जो यहां पर पहँचे है वो किसान की ताद़ बहुत ज़eurs ज़़ए mayor इसके ऑलावा अगर बात की जायाा है दो वान से जो साफ तोर पर पंजब को रज़ेतों के पर नहीं तो यह पर पश्यमूतर प्रदेश always धरीक साल में इस किसान आंजोलन में इस पूरे एक साल में जितने भी किसान शहीद होएं उनके परिवार्वानों मुआफ़ा दिया इसके अलावा जो ज़े मिश्वा है उसकी बर्खासगी होनी चाहिए इसको लेकर आज क्या मंधन किया जा रहा है जी बिल्कुल देखिए इसको लेकर रंडी 30 बिल्कुल स्थाफ है कि कल जो सईस्तु किसान मोर्चा की मिटिंग होगी उसके बाद इस जो रास्ता होगा वो आगे निकाला जाएगा फिलाल उनकी जो इसकी तितिय है वो पूरी तरह से वही है कि MSP पर कानून हो इसके अलावा जो 700 किसान सहीद हुए है उनको अनुदान के रूप में मुआवजा दिया जाए या फिर उनके जो परिवार वाले हैं उनको सरकारी नोकरी दी जाएजी नहीं जिदेंद्र ये जो तस्वीरे आप दिखा रहे हैं बार-बार बहुत जादा भीड है आपके पीछु में देख पा रही हूँ कि ट्रैक्टर चॉली भी बहुत जादा नजर आ रही है किसान भी बहुत जादा संक्या में यहां पहुंच रहे हैं तो इससे क्या समझा जाएं इन तस्वीरों से कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी एक सब्तहा पहरे ही घोशना करते हैं कि तीनों कुशी कानून बापस लिये जा रहे हैं ओस दिन वो श्रमा भी मांगते हैं साथी साथ लोगों से, यानि कि किसानों से भी बेलब करते हैं क कि वो अपने घर लोड़ जाए लेकिन किसानों कि संख्या बहुत जादा है यानि कि उनकी बात को नहीं सुना गया नहीं माना गया अजब से परधान मंतरी निरेंदर मोधी ने कहा है कि वो च्रमा प्रार्ति हैं और जो तीन किर्ची कानून हैं उनको वापिस ले रहे हैं किसान जो अपना धरना घटम करें वो घर पोच जाएं लेकिन उसके पास से तस्वीरे आई कालग ही आई हैं कहा जा सकता है कि जिस तर यह जो अभी परधान मंतरी मोधी जी ने अपने भासड में कहा है क्या वहीं स्टाइजी अपना सकते हैं राकिष्टी कहता आज पिर से यह तो आने वाला समय ही बता पाएगा कि आगे की जो रण नीती है वो किस तरह की होगी जितेंद्र और क्या कुछ नया नजर आ रहा है आज गाज़कूर बोर्डर पर क्योंकि एक साल से तो हम वह आंदोलन देखी रहे हैं लेकिन आप तो कुछी कानूनों की वापसी हो ग में शामिल होंगे तो किसान आंदोलन पर चर्चा संभव है हो सकता है कि जो किसानों की मांगे है वो माननी जाए तब क्या आगे किसानों का कदम रहेगा किसानों की साफ तोर पर मांग सिर्फ अब यही बच्ची है कि संसद में जब तीन काले कानून को हटाया जाएगा आला कि उनको हटाया जाएगा और उसके बाद MSP पर अगर कानून बनता है तो वो यहां से प्लाइन करेंगे इसके अलावा अगर कोई और उनको दिलासा दि लेकिन सबसे बड़ी बात यही है कि जब कल सहुपिसान मोर्चा की मीटिंग होगी तो वहां से जो गाजीपुर बोर्डर का जो अंदोलन चल रहा है उसकी रास्ते जो वो साफ वाएंगे क्यों कि सिंदू बोर्डर की तस्वीरे अब थिन बने लगे तो इसलिए गाजीप गाजीपुर बोर्डर पर ही मौजूद है और लगातार जो उनके समर सके हैं वो उनके साथ लगे हुए हैं और इदर से उदर मीडिया के बयान बाजी और इनी चीजों में आज व्यस्ट है बिल्कुल यानी का जो आ सकता है कि आंदोलन अभी खत्म नहीं होने वाला है आज के रणी की कुछ अलग ही दिखाए देगी जिते अंदर आपका बहुत शुक्रिया तमान जानकारी पहुंचाने के लिए नजब बना के रखेगा अपडेट लगातार आपसे हम लेते रहेंगे तो तस्वीरे आपने देखी अभी भारी संख्या में जो किसान है वो मौजू है ना वो सिर्फ और सिर्फ सरकार वर्जेज राकेश ट्रिकैत रहे गई है क्योंकि राकेश ट्रिकैत ऐसे हैं जो सामने आ रहे हैं और कह रहे हैं कि अब हम पीछे हटने वाले नहीं हैं क्योंकि अभी हमारी जो मांगे हैं वो पूरी नहीं हुई है और भी मांगे हैं मैस् कानुब और मुकदमे दर्ज होते हैं उनको वापस लेना इसके अलावा आजे मिश्रा की वर्खास की इसके अलावा जो शहीद किसान हुए हैं उनके परिबार वालों को मुअबजा देना साथ ही साथ उन्हों रहाए कि शीदकालीन सत्र जब शुरू होगा उसमें संसर में इस कृष्षी कानून को जो बिल है इसको वापस लिया जाएगा तब ही हम मानेंगे अनिथा या अन्दोरन यूँ ही चलता रहेगा तो ऐसी तस्वीरे सामने आ रहे हैं एक साल पुरा हो गया है बदला कुछ नहीं है उतार चड़ा बहुत देखने के लिए में लेकिन भीड़ वही है राकिश टिकेट वही है और वहीं उनके आसू है जिसने इस किसान आंदोरन को एक नई धार दी थी तो दिल्ली बॉर्डर का रुख जो किसान है वो करते हैं नजर आ रहे हैं लेकिन दिल्ली पुलिस भी पूरी तरह से अलर्ट यूपी पुलिस पूरी तरह से अलर्ट कोई अपरिय घटना नहों इसके मद्द नजर चप्पे चप्पे पर पैनी नजर रखी जा रही है कई रूट जो हैं डाइवर्ड कर दिये गए हैं कई रूटों पर बैरिकेटिंग्स लगा दी गई है ऐसी तमाम तस्वीरे सामने आ रही है तो किसान आंदोलन का एक साल पूरा हो गया है इस एक साल में बहुत कुछ बदला है बदला जो नहीं है वो है राकेश ट्रिक है बार-बार मीडिया से मुखातिब होते हैं और कहते हैं कि आंदोलन यूहीं चंद मिंटों में चंद घंटों में खत्मोने वाला नहीं है जुरत पड़ी तो आंदोलन को और आगे खीचेंगे तो किसानों ने दिली बॉर्डर का रुक किया है सी तवाम तस्वीरें सामने आ रही है किसान जो हैं एक बार फिल से खटा हुएं और भारी संख्या में जैसा कि मेरे सेयोगी ने अभी बताए भी था कि बहुत जादा भी चालिस से पचास हजार किसान जो है वो गाज़िफुर बॉर्डर पर पहुंच रहे हैं यारी कि एक बार फिल से वही भीड़ हमें देखने के लिए मिल सकती है आज रणीती तयार की जाएगी कि 29 तारी को क्या करना है क्योंकि पहले ही किसान जो हैं वो के चुके हैं कि 29 तारी को संसत का घेराब वो करेंगे ट्रेक्टर रैली निकालेंगे इसके लावा विदेशों में भी आंदोलन को और जादा हवा दी जा रही है किसान आंदोलन सिर्फ भारत की गलियों भारत के शेरों और गाउं तक सुविमत नहीं है ये विदेशों तक पहुँच चुका है और उसकी बाते विदेशों तक होती है तो ऐसे में इस पर सरकार के निगा बहु भी बनी हुई है क्रिश्री कानून वापस लिये गए क्याबनेट की तरफ से मुहर भी लगी है लेकिन किसानों का मानना है कि और भी उनकी मागे है उन्हें पूरी की जाए जब तक वो पूरी नहीं होगी तब तक गाज़िपूर बॉर्डर पर जो आंदोलन है वो चलता रहेगा वो खत्म नहीं होगा क्योंकि जो आंदोलन है राकेश च्रिकेट का कहरा है कि आंदोलन चंद घंटों में नहीं खत्म नहीं होने वाला है और ये चलता ही रहेगा क्योंकि किसानों के सामने जो है वो जो सरकार का घमन था वो चूर-चूर हुआ है हालाकि प्रधानमंस्री नरेंद्र मोधी ने साफतर परकारदा की हो सकता है कि हम किसानों को मनाने में काम्याब ना हो पाए हो लेकिन ये जो कृशी कानून थे वो किसानों के हित्मे थे तो कानून की बापसी, किसानों की घर बापसी कप, ऐसे तमाम सवाल जो हमारे सामने हैं, जुनके जबाब तलाशने की कोशिश लगातार हम कर रहे हैं आज जो भी ऐसे तमाम सवाल उठ रहे हैं, लेकिन आंदुलन का एक साल पूरा हो गया है तो ऐसे में वो भीड वही तस्वीरे एक बार फिर से हमें दिखाई दे रही है बागे विदायकों की लंबी फेरिस्ट है, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा हो रहा है बियस्पी में यूपे विधायन सभाच चुनाफ से पहले मायवती की पार्टी बियस्पी को बड़े जटके लग रहे हैं वंद्रा सिंग के बाद बस्पा के एक और विधायक ने पार्टी छोड़ दी है बस्पा के नेता सदन और आजमगड के मुबारकपूर से विधायक शोहा आलम उर्फ गुड़ू जमाली ने बस्पा को अलविदा के दिया उन्होंने बस्पा के सभी पदों के साथ विधायक के पद से भी स्थीफा दे दिया है श्वालम ने मायवती को अपना स्तीफा भीचा है बसपा मिधायक श्वालम ने पाठी प्रमुक मायवती को अपना स्तीफा सौपा और कहा कि 21 नमबर को आपके साथ बैठक में मुझे लगा कि या पार्टी की प्रती मेरी भक्ति और इमांदारी के बावजू संटुष्ट नहीं है। मैं पार्टी पर बोज नहीं बना चाहता, अगर मेरा नेता मुझ से या मेरे काम से संटुष्ट नहीं है, तो फिर मैं पार्टी से स्तीफा दे रहा हूं। तो मायवती को बड़ा जटका लगा है कि बाद एक कई मिधायक जो है वो पार्टी का दामन छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं तो ऐसे में सवाल ये है कि आकर मायवती का अब 2022 में क्या होने वाला है क्योंकि सभी दल सक्रिये हैं सिर्फ एक BSP कहीं न कहीं बाक फूट पर नजर आती है तो क्या पूरा होगा मायवती का मिशन 2022 एहम सवाल एहम सवाल इसलिए क्योंकि एक के बाद एक विधायक बागी हो रहे हैं चुनाव से पहले बसपाध्यक्षु miedo कर बड़ा जहत्तका लगा है एक और विधायक जो है उसने पार्टी से अलविदा कह दिया तो बसपा कि एक और विधायक का पार्टी से अलविदा सामने आये साफतोर पर उनका कहना है कि उन्हें रखता है कि वो संटूस नहीं है और सी वज़ों से वो पार्टी से स्तीफा दे रहे हैं 2022 का चुनाव है और माया की जीत परदाव लगा हुआ है मायवती तमाम हद कंड़े अपना रहे लेकि इसके बावजूद भी पार्टी बिखरती हुई नजर आई है विधायक बिन किसे कैसे जीते सत्ता करण ऐसे तमाम सबाल मायवती के सामने हैं कि विधायक नहीं है तो फिर सत्ता करण कैसे जीता जाएगा कपिश वास्तव सपा से प्रवक्ता है मार साथ जुड़ गए हैं कपिश न्यूजवल इंडिया में आपका बहुत स्वागत है तो एक और रायक ने पार्टी का दामन छोड़ दिया है तो ऐसे में बस्पा के सामने जो घने काले बादल हैं 2022 का रण फता करने के वो छटते हुए नजर नहीं आ रहे हैं ऐसी तस्वीरे सामने आ रहे हैं कि आखिर मायवती का क्या होगा क्योंकि विधायकों की कमी है लगातार जो नेता है वो पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं कपिश वास्तप जी अवाज आ रही है मेरी कपिश जी मुझे सुन पा रहे हैं आप हाँ मैं आपको सुन रहा हूँ बताएं पूचे अब जी एक के बाद एक बस्पा में विधायक जो हैं वो तूट रहे हैं क्या लगता है तेके बहुत सीदी सी बात है कि काफी दिनों से भार्टी बस्पा के जो विधायक है वो अपनी पार्टी से असंतुष रहे हैं उसके कारिकृतियों से असंतुष रहे हैं अपने नेतुर्त से उनकी कुछ अजबंजस की स्किती रही है, कोई कनेक्टिविटी नहीं रही है, ऐसी परिशितियों में कुछी जगों पे ऐसा भी रहा कि बहुजन समाद पार्टी जो है वो भारकी जंता पार्टी के साथ जाहे राज सभा हो या मलसी का चुनाओ हो, वहा साथ भी गटबंदन तो किया था 2019 में, देखिए हमारे साथ जब गटबंदन था तो हमने तो गटबंदन तोड़ा भी नहीं और हम लोगों का तो अगर गटबंदन था तो वहचारिक तालमेल था क्योंकि सम्का मूलब स्वार्टी आज मायवती ने प्रेस कॉंफरेंस की है हालकि वह समिधान दिवस पर प्रेस कॉंफरेंस कर रही थी लेकिन यहां पर सपा को आरे हातो ले गई सब्सक्राइब कर ले बहले ही तमाम भाशन दे दे लेकिन सपा ने कुछ किया नहीं है विकास के नाम पर कुछ नहीं किया थे क्या समाजवादी टाटी का जो विकास है वो बहुतिक रूप से दिखाई देने वाला विकास है अभी लखनों के अंदर ही जितनी परियोजना कहτιे मैं गिन दून एक और जितनी परियोजना कहीं र vyözen निया धिना है आपके सामने हैं 30 में मेट्रो खड़ा किया प्रवांचल एक्सप्रेस वे की जो जमीन की उसमें सतर फिस्दी हायर करके पाथ को टिंडर किया था और आपने देखा कि बाद चिकित्सास अस्तांड एक ट्रमा सेंटर गोरगपूर को देना के काम किया इंज के लिए भूमिन उ बात खटास की नहीं है और नहीं केस्ट हाउस कांड किये क्योंकि बहन मायावती जी ने उस समय भी क्लियर कर दिया था कि इसमें समाजवादी पार्टी का कुई हाथ नहीं और मैं तो तीसरी चीज़े कह रहा हूँ कि देखिए बहन मायावती जी के एक राजनीती करने की अलग विधा है और वो निपड़ता उन्हीं में है और किसी और में है भी ने तो उनकी राजनीती का एंगिल अलग है और जब वो हमारे साथ विचाधारा के साथ ख़ड़ी तो हम लोगों ने निशित और उनके साथ आगे बने का ताम किया था और हम लोगों ने कभी हम लोगों ने कभी उनको द्वस्त भी ने किया कि हम लोगों ने उनका साथ चोड़ा हो और निशित देखिए उनके कटवंदन अगर हमसे हूआ तो उनको लाब भी पहुचा जहा कोई घर और खेट मिड़की तो लड़ाई है ने कि जिसका लाव और घाटा देखा ज़िए जो है सेवा का माध्यम चुनती है तो समाजवादी पार्टी तो सप्ता परिवर्तन से वेवस्ता परिवर्तन के लिए चाहिए तो जनता जब हमारा साथ है कि हम निश्चित रूप स सप्ता परिवर्तन के माध्यम से वेवस्ता परिवर्तन के लिए तो बीएस पी कही न कहीं इस सचुनावी रण में बहुत पीछे नज़र आ रही है देखे चाहिए कॉंग्रिस हो चाहिए चोटे चोटे दल हूँ सभी लगातार अपने आपको बढ़ावा देने के लिए त तो वक्त ही बताएगा फिलाल के इतना ही आप बने रहें निज्वल इंडिया के साथ